आप सबको नमस्कार। आज हम मटर पनीर की सब्ज़ी बना रहे हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने कुकर रखा। कुकर गर्म होने के बाद उसमें ऑयल डाला। जब ऑयल गर्म हो गया फिर उसमें जीरा डाला। फिर हमने टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, अदरक का जो पेस्ट बना रखा था वो उसमें डाल दिया। फिर हम उसमें मसाले डालेंगे, जिसमें धनिया, मिर्च, हल्दी और नमक, ये डालकर हम उसे मिला लेंगे। जब अच्छे से उसकी सिकाई हो जाए, फिर उसमें हम मटर डाल देंगे। जब मटर अच्छे से गल जाए, फिर हम उसमें मलाई डाल देंगे, जिससे ग्रेवी अच्छी बन जाए। फिर हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी आप अपने आवश्यकता के अनुसार डाल सकते हैं, आप जितना डालना चाहें। फिर हम कुकर को बंद कर देंगे और एक विसल कुकर में आने देंगे। एक विसल आने के बाद हम जो हमने पनीर काट कर रखा है वो पनीर डाल देंगे और थोड़ी सी ऊपर से कसूरी मेथी डाल देंगे। फिर हम इसे 10 मिनट के लिए पकने देंगे। यह बहुत टेस्टी होती है, घर में सभी को पसंद आती है और बनाने में भी आसान होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।